प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो में हम आपको एरे का सिंपल प्रोग्राम बना के दिखाएंगे। तो इस प्रोग्राम में हम क्या करेंगे, एरे के एलिमेंट को असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करेंगे। उसके बाद हम डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करने का भी आपको इसी वीडियो में बताएंगे कैसे करना है। तो सबसे पहले हम असेंडिंग ऑर्डर का काम करेंगे। तो असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है हम आपको वो बता देते हैं। मान लो हमारा एक एरे है, उसका साइज है फाइव, उसमें हमने एलिमेंट इनपुट कर दिया, फाइव एलिमेंट हमने इनपुट कर दिया इस तरह से। अगर इस इनपुट किए गए एलिमेंट को हम असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करेंगे तो रिजल्ट क्या आना चाहिए, वन टू थ्री फोर फाइव। जो सबसे छोटा एलिमेंट है वो सबसे पहले होगा, उसके बाद उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा करके इस तरह से अगर एलिमेंट है तो उसी को बोलते हैं असेंडिंग ऑर्डर। तो हम इनपुट ये करेंगे तो आउटपुट ये मिलना चाहिए, इसका मतलब असेंडिंग ऑर्डर में एरे एलिमेंट सॉर्ट हो चुका है। तो चलो प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमारे पास एक एरे होना चाहिए, तो हम इंटीजर टाइप का एक ए नाम का एरे बना रहे हैं, इसका साइज फाइव ले लेते हैं। एरे इसलिए होना चाहिए क्योंकि वैल्यू हम कहाँ इनपुट करेंगे, एरे में ही इनपुट करेंगे। अभी एक मैसेज पास करेंगे, उसके लिए यहाँ पे लिखेंगे printf function enter array elements. ठीक है, ये हमने कर दिया। उसके बाद अभी हमें एरे में कितना एलिमेंट इनपुट करना है, फाइव एलिमेंट इनपुट करना है। तो हम फॉर लूप यूज़ करेंगे और फॉर लूप के अंदर हम स्कैनफ फंक्शन में वैल्यू को इनपुट लेंगे। तो यहाँ पे आई नाम का एक लूप वेरिएबल ले रहे हैं, इसकी वैल्यू जीरो से स्टार्ट करेंगे, ये जाएगा लेस देन फाइव तक। ठीक है, उसके बाद आई प्लस प्लस और इस फॉर लूप के अंदर अपना स्कैनफ फंक्शन वैल्यू को इनपुट लेने वाला percent D comma address of A I. ठीक है, हमारा वैल्यू इनपुट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, बस असेंडिंग ऑर्डर में इस इनपुट किए गए वैल्यू को सॉर्ट कैसे करना है उसका लॉजिक लिखना है। तो बड़ा ही सिंपल लॉजिक है, उसके लिए हम नेस्टेड फॉर लूप यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। और इस इनर वाले फॉर के अंदर हमारे पास एक इफ़ का भी ब्लॉक होगा, यानी यहाँ पे भी एक कंडीशन होगा। बस इसी पे हम अपना कोड डिज़ाइन कर देंगे। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, आई वाला जो लूप होगा वो सेम चलेगा, तो यहीं से क्या करते हैं कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। जे वाले लूप में थोड़ा सा हम चेंजेस करेंगे, जे की वैल्यू हम स्टार्ट करेंगे आई प्लस वन से, यानी एक पोजीशन आई से आगे स्टार्ट होगा। वो क्यों होगा हम आपको आगे समझा देंगे। उसके बाद कहाँ तक जाएगा जे, जे भी जाएगा लेस देन फाइव तक ही, जे प्लस प्लस। और यहाँ पे हम कंडीशन बैठाएंगे कि अगर एरे आई ग्रेटर होता है एरे जे से, एक एक लाइन ड्राई रन करके समझाएंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है। तो इस if block के अंदर हम आएंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एरे आई का जो भी वैल्यू होगा उसको हम एक टेम्पररी वेरिएबल में क्या करेंगे, स्टोर कर लेंगे।
उसके बाद एरे जे का जो वैल्यू होगा उसको हम किसको दे देंगे, हमें उस वैल्यू को देना है एरे आई को। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, इक्वल में एरे आई में चल गया एरे जे का वैल्यू। इतना काम करने के बाद जो भी टेम्पररी का वैल्यू है उसको हम क्या करेंगे, फिर से दे देंगे एरे जे को। स्वैपिंग का लॉजिक ये है, स्वैपिंग का लॉजिक हम इसलिए परफॉर्म कर रहे हैं क्योंकि देखो यहाँ पे वन का पोजीशन मिडिल में था, तो हमें क्या करना, वन का पोजीशन फर्स्ट में करना, टू को एक पोजीशन पीछे लाना है, यानी वन वाले पोजीशन पे। तो पोजीशन तभी चेंज हो सकता है जब हम स्वैपिंग का ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, इसीलिए यहाँ पे उसी काम को हम किए हैं। अब हमें क्या करना है, अपने एलिमेंट को प्रिंट करना है। तो इस कोड को कॉपी करेंगे प्रिंट करने के लिए और यहाँ पे क्या कर देंगे, पेस्ट कर देंगे और मैसेज को चेंज कर देते हैं एरे एलिमेंट्स। प्रिंटफ फंक्शन होगा, प्रिंट कर रहे वैल्यू, तो यहाँ पे क्या किया हमने, प्रिंट भी कर दिया। हमारा प्रोग्राम रेडी है। एक एक लाइन ड्राई रन करके आपको समझाएंगे ताकि आपको समझने में एक परसेंट का भी कोई दिक्कत ना आए। प्रोग्राम को सबसे पहले क्या करते हैं, रन करते हैं, लेकिन यहाँ पे वेरिएबल भी डिक्लेयर कर लेते हैं। आई वेरिएबल हमने लिया है, जे वेरिएबल हमने बनाया है, टेम्प वेरिएबल का भी यूज़ हमने प्रोग्राम में किया है। तो इन तीनों वेरिएबल को हमने क्या किया, देखो यहाँ पे डिक्लेयर कर लिया। अभी क्या करते हैं, अपने प्रोग्राम को रन करते हैं। एफ इलेवन हमने प्रेस कर दिया तो यहाँ पे हमें एक एरर बोल रहा है। एरर क्या बोल रहा है, लाइन नंबर हमें यहाँ पे देखो हमने प्रिंटफ को सिर्फ प्रिंट लिखा था, ठीक है। तो अभी हमने क्या किया, इसको प्रिंटफ कर दिया। अब प्रोग्राम को फिर से क्या करते हैं, रन करते हैं। तो देखो ये रन हो गया जीरो एरर जीरो वार्निंग के साथ। सबसे पहले बोलेगा एंटर एरे एलिमेंट्स, तो हम इनपुट कर देते हैं five element, same element input करते हैं two one three four five. तो अगर ये असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट होगा तो one two three four five दिखना चाहिए। तो यहाँ पे देखो one two three four five result आया, इसका मतलब हमने जो वैल्यू इनपुट किया था वो असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो चुका है, तभी तो ये वन स्टार्टिंग में आ गया। अगर आप वैल्यू स्पेस में चाहते हैं तो यहाँ पे स्पेस दे दो। हम आपको ड्राई रन करके समझा देते हैं कि ये प्रोग्राम काम कैसे कर रहा। सबसे पहले यहाँ पे हमने वैल्यू इनपुट किया, क्या वैल्यू हमने इनपुट किया, two one three four five. उसके बाद यहाँ पे आई का वैल्यू स्टार्टिंग में क्या है, आई इक्वल ज़ीरो है, ठीक है। तो क्या ज़ीरो लेस देन फाइव है, कंडीशन ट्रू। यहाँ पे आएंगे, जे का वैल्यू आई प्लस वन है, यानी जे का वैल्यू स्टार्टिंग में वन है। तो क्या वन लेस देन फाइव है, कंडीशन ट्रू। तो अभी एरे ज़ीरो क्या एरे वन से बड़ा है, एरे ज़ीरो में ये टू है, एरे वन में ये वन है, तो क्या टू ग्रेटर वन है, कंडीशन ट्रू। तो अभी क्या होगा, ये टू यहाँ पे आ जाएगा और ये वन स्टार्टिंग में आ जाएगा। ये अपने पोजीशन को चेंज करेंगे क्योंकि इस इफ का कंडीशन ट्रू हो गया। तो यहाँ पे स्वैपिंग का लॉजिक लिखा हुआ है। जैसे ही इन्होंने अपना पोजीशन चेंज किया, यहाँ पे आउटपुट क्या मिल गया, यहाँ पे आउटपुट मिल गया one two थ्री फोर फाइव इस तरह से हमें आउटपुट मिल गया। स्पेस में भी आ सकता है, आप स्पेस दे देंगे तो स्पेस में आएगा। अगर मान लो इस वन का पोजीशन यहाँ पे ना होके सबसे लास्ट में होता, फिर क्या होता, ये वाला लूप भी पाँच बार चलता, ये वाला लूप भी फाइव टाइम्स चलता और हमें बहुत टाइम्स ड्राई रन करना पड़ता, तब जाके ये यहाँ से यहाँ आता, उसके बाद इसका पोजीशन यहाँ पे होता, फिर वन पोजीशन यहाँ पे आता, फिर ये वन जाके स्टार्टिंग में आता, तब जाके ये असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट होता। अभी डिसेंडिंग ऑर्डर का लॉजिक कैसे लिखेंगे हम, यहाँ पे कर देंगे हम लेस देन, बस इतना ही काम हमें करना है। तो डिसेंडिंग ऑर्डर का प्रोग्राम बन चुका है, ठीक है। इसको करते हैं हम बिना देरी किए रन। तो अभी देखना डिसेंडिंग ऑर्डर में एलिमेंट आएगा, यानी सबसे बड़ा एलिमेंट सबसे पहले आएगा। यहाँ पे मान लो हम इनपुट यही करेंगे तो आउटपुट में हमें क्या मिलेगा, five four three two one, output ये आएगा, उसी को बोलते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर। तो यहाँ पे दिखा देते हैं, हम इनपुट करते हैं वही same result two one three four five. तो देखो एरे एलिमेंट्स डिसेंडिंग ऑर्डर में आ चुका है five four three two one. तो इसको भी आप सेम उसी तरह से ड्राई रन कर सकते हैं। अपने कॉपी और पेन को लीजिएगा, उसके बाद वैल्यू को नोट कर करके एक एक लाइन यहाँ से यहाँ तक ड्राई रन करिएगा तो आप समझ जाएंगे आपका एलिमेंट असेंडिंग से डिसेंडिंग ऑर्डर में और डिसेंडिंग ऑर्डर से असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो जाएगा। अगर आपको कंप्लीट c programming सीखनी है तो यहाँ पे कहीं पे क्लिक कर दीजिए, आप सीख जाएंगे।